Welcome to Chattha Meetha. तो मैं आज बताने जा रही हूँ आप लोगों को आपके नन्हे मुन्नों के लिए खाना जो बनाना भी आसान है और एकदम healthy है और फ्रेश है और घर पे आप बनाइए, homemade है ये और इतना आसानी से बन जाएगा ये। आप इसको बना करके दो से तीन महीने के लिए स्टोर करके रख सकती हैं और बस जब बच्चे को जब भी आपको खिलाना हो एकदम फ्रेश फ्रेश बनाइए और बना के खिलाइए। मुझे एक डॉक्टर ने बताया था ये कि आप ये ऐसा बना करके रख लीजिए और बड़े आसानी से अब जब भी बच्चे को खिलाना हो एकदम गर्मा गर्म बना के बच्चे को खिलाइए। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। आपका बच्चा अगर ये बहुत शौक़ से खाएगा, अगर ये शौक़ से खाएगा तो फिर आप इसको और ज़्यादा बना करके अभी फ़र्स्ट बार आप थोड़ा सा बनाइए। अभी मैं भी थोड़ा सा आपको बस दिखा रही हूँ क्योंकि अभी मेरे पास कोई छोटा बच्चा है नहीं, मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं, तो मैं थोड़ा थोड़ा आपको बस दिखा रही हूँ कि कैसे बनाना है, थोड़ा सैंपल टाइप का। आप भी थोड़ा बनाइए, बना के ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, बहुत ही आसानी से बन जाएगा और आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। इसको खिला के आपको लगेगा कि मैंने अपने बच्चे को कुछ खिलाया है, अच्छा खिलाया है, तशफ़ी होगी। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। तो चलिए जी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक बॉल में ले लिया मसूर की दाल, जो कि एक टीस्पून है, एक टी स्पून के बराबर है। कोई भी मेजरिंग का आप ले सकती हैं। ये उड़द की दाल है एक टीस्पून, चने की दाल एक टीस्पून, एक ये मैं एक नॉर्मल सा एक आपको मेजरिंग बता रही हूँ। मैंने भी फर्स्ट बारी में इतना ही बनाया था। ये तुअर का दाल है, अरहर का दाल जो कहता है वो भी एक टीस्पून। ये मूंग का दाल है, इसे डबल लेना है, इसे लेना है टू टीस्पून, क्योंकि ये कहते हैं कि हल्का आसानी से पचता है और healthy भी है, तो बच्चों के लिए अच्छा रहता है हेल्थ के लिए। तो ये ये लेना है टू स्पून। तो सारे दाल, पांच तरह का दाल हमारे पास है, सब एक एक लेना है और मूंग की दाल जो है डबल लेना है। अब ये वीट है, वीट की जगह पर आपके पास अगर गेहूं का दलिया है तो दलिया ले लीजिए। हमारे पास गेहूं है, हम गेहूं पिसवाते हैं आटे के लिए, तो हमारे पास गेहूं था तो मैंने गेहूं ले लिया। गेहूं लेना है ट्रिपल, यानी कि तीन टीस्पून लेना है। और ये राइस है, जो भी आप खाती हैं वो यूज़ कर लीजिए। मैं ये इंडिया गेट चावल खाती हूँ तो ये चावल मेरे पास है, ये मैं आपको मैं ये, ये ले रही हूँ, तो तीन टीस्पून ये ले लिया। अच्छा वाला ही चावल लीजिएगा, बच्चे के लिए थोड़ा सा तो लेना है, तो कोई भी अच्छा चावल आप लीजिए। ये रागी है, रागी एक टीस्पून लेना है, क्योंकि रागी बच्चे के हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो अब मगर इसका कलर थोड़ा ये काला काला सा आ जाता है, तो इसीलिए बहुत कम थोड़ा सा लेते हैं। और ये ऑप्शनल है, इसमें चार पांच काजू डाल दीजिए, चार पाँच से छः बादाम डाल दीजिए, इतना में। बाकी मेज़रमेंट जो है मैं आपको लास्ट में लिख के दे दूँगी, आप उसे आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिएगा। अभी फर्स्ट बारी में आप भी इतना ही बनाइए, बना के एक बार ट्राई कीजिए। आपका बच्चा, छोटा बच्चा 6 महीने 7 महीने के बाद से इसे खाना, ये खाना आप खिला सकती हैं। 2 साल तक के बच्चे को आप खिला सकती हैं। बहुत ही healthy है ये खाना। और ये इसको 2-3 बारी अच्छा से भिगोना बिल्कुल नहीं है, साफ़ पानी से 2-3 बारी ऐसे धो लीजिए अच्छी तरह से, ताकि इसमें दाल है, चावल है, कोई भी तरह का भी केमिकल कुछ भी हो तो वो धुल जाएगा, क्योंकि अब इसे धुलना नहीं है। अब ये बच्चे का खाना एकदम <clears throat> इसके बाद बनाया जाएगा, इसको अब धोना नहीं है, इसीलिए अच्छी तरह से एकदम वॉश कर लीजिए 3 से 4 बार, जितनी बार आपको चाहिए, मगर धोना है, मगर भिगो के नहीं रखना है। भिगोने से, भिगोने से क्या होगा कि मुश्किल होगा। तो अब इसे चलनी में छान लीजिए, चलनी में कभी अब ज़्यादा है तो कपड़े पर रख के छान लिया, और छान के इसे मैं हमेशा शाम में ही बनाती थी, छोटा बच्चा था हमारे पास, तो शाम में इसे कपड़े पे फिर इसको धीरे धीरे जब ये पूरे, पूरी तरह से पानी जब ये छन गया तो कपड़े पे फैला देना है, और फैला करके इसे फ़ैन के नीचे रख दीजिए अपना, और उसे ढक के, ज़रूर ढक के कीजिएगा क्योंकि बाल वगैरह कुछ भी नहीं पड़े। अगर छत पे धूप में, धूप में सुखाइएगा तो और बेहतर है, मगर ख्याल रखना है कि कोई तरह के जानवर, बंदर है या कौवा वगैरह मुंह ना लगाए, इसलिए ध्यान रखना है। इसलिए मैं तो हमेशा घर में ही, रूम में ही अपने बेड पे डाल देती थी और कॉटन का दुपट्टा से ढक करके छोड़ देती थी ओवरनाइट। और जब सुबह में सारा काम ख़त्म हो जाता था तो देखती थी कि ये बिल्कुल अच्छे से ये सूख गया, ये कम्प्लीटली एकदम सूख गया। देखिए ये सूख गया ये। तो अब इसको हम, आप चाहिए तो एक दिन दो दिन जितना दिन सुखा लीजिए, बस ये है कि साफ़ जगह पे हो और अच्छी जगह पे हो, और उसको हवा लगता रहना चाहिए, ये नहीं कि वो ख़राब हो जाए। बच्चे का खाना बहुत एहतियात से बनाना होता है। अब इसको हम एकदम एकदम सिम फ्लेम पे, एकदम सिम फ्लेम पे मोटी तले की कढ़ाई हो या आपके पास फ्राइंग पैन है मोटा तले वाला, या लोहे की कढ़ाई अगर मोटी है तो उसमें आप भून लीजिए, वो ज़्यादा बेहतर है। अब उसको धीमे धीमे एकदम पेशेंस के साथ भूनिए। और हाँ, अगर आप ज़्यादा बनाइएगा तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि रागी अगर डालें आप हैं तो रागी को अलग से कर लीजिए, क्योंकि रागी बहुत ही छोटा-छोटा दाना रहता है, जलने का डर रहता है। तो चूँकि अभी मैं बिल्कुल थोड़ा सा बना रही हूँ तो अब इतना सा रागी कहाँ भूनती, साथ में एक्स्ट्रा मैंने मिला लिया। अब देखिए ऐसे एकदम ब्राउन हो जाएगा, बड़े पेशेंस के साथ आधा घंटा लगता है, 10 मिनट 20 मिनट लगेगा ज़्यादा हो तो कोई परेशानी की बात नहीं है। जब भी बच्चा आपका सो रहा है या नानी दादी कोई है तो वो भून लें। और अब इसको मिक्सी जार में डाल के थोड़ा-थोड़ा करके बारीक पीस लीजिए। जब ज़्यादा रहेगा तो आप मिल में पिसवा लीजिए, आटा चक्की में जाके पिसवा के ला के छान के इसे रख लीजिए। मोटी चलनी से छानना है, ज़्यादा बारीक आटे जैसा बारीक नहीं होना चाहिए। जैसे मोटा आटा कभी कैसे कभी, कभी हम पिसवाते हैं, मोटा रफ रफ होना चाहिए थोड़ा, ठीक है।
अब ये देखिए, ये इस तरह हो जाएगा ये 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 सब निकाल के हटा देना, दोबारा फिर पीस लीजिए। और ये देखिए रेडी हो गया। अब इसको एयर टाइट जार में स्टोर करके रख लीजिए। ये दो से तीन महीना तक ख़राब नहीं होता है, मगर मैं कहती हूँ कि एक महीने के लिए आप बनाइए बनाइए, बेहतर होगा, क्योंकि आपका बच्चा healthy रहे, यही हमारा मतलब हर हर कोई चाहता है कि मेरे बच्चे को healthy khana मिले। जैसे ग्रोसरी आइटम मंगाते हैं हम हैं सारा तो उसी टाइम सारा दा, सारे तरह की दाल आती है, सब कुछ आता है। बस उसी वक्त बच्चे का खाना भी बना लिया, एक तारीख़ को बना लिया अपना, एक से दो तारीख़ को बना के रख लिया एक महीने के लिए, हर महीने ऐसे कीजिए। तो चलिए जी, अब बच्चे के लिए खाना तैयार करना, ये तो हमारा खाना रेडी हो गया, अब हम इसको बनाएँगे कैसे? तो हम एक गिलास पानी लेंगे एक छोटे बर्तन में, बच्चे का एक बर्तन रख लीजिएगा अलग से ही, नहीं तो अगर लोहे की कढ़ाई है, लोहे के बर्तन में बनाइएगा तो बच्चे को आयरन ही मिलेगा। तो पानी में दो स्पून डाल देना है ये, दो स्पून से ज़्यादा नहीं डालना है, और थोड़ा सा सॉल्ट डाल देना है जितना टेस्ट के हिसाब से। अब इसको एक सिम फ्लेम पे एकदम आराम से चलाते रहना है, चला चला के बनाना है ताकि बिल्कुल वो लम्स वगैरह नहीं हो, कंटिन्यू एकदम चलाते रहना है। थोड़ा सा तुरंत बन जाता है, एक से दो मिनट में बच्चा आपका रो रहा है खाने के लिए, बस आप किसी को पकड़ा के कि मैं अभी आती हूँ लेके, और बस एक गिलास पानी लीजिए और दो स्पून लीजिए दाल वगैरह तुरंत भुना हुआ तो है ही, तुरंत ही पक जाएगा पक के। दो स्पून बच्चे के लिए काफ़ी होता है। अगर बच्चा आपका जैसे जैसे खुराक बढ़ाएगा वैसे वैसे आप दो से तीन, तीन से चार बढ़ा सकती हैं। और इस ये नमकीन है बनाया बनाया मैंने। अब ये पानी में बनाया, आप इसको चाहिए तो कई तरह से बना सकती हैं। आपके घर में पालक बन रहा है तो पालक का पानी ले लिया, उस पानी में लेके ठंडा हो गया तो उसमें दो स्पून डाल के बना दिया, बच्चे को पालक भी मिल गया। टमाटर के जूस में बना लिए। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो चिकन बन रहा है तो चिकन को चार पीस लेके उसको उबाल दिया, उसके पानी में दो स्पून डाल दीजिए, bacche ka khana ये है जो डाल के अब ये पका लीजिए। और मैं आपको एक बात ज़रूर बताऊंगी ये कि हमेशा बच्चे को फ्रेश खाना बनाए खिलाइए, जिस वक्त भी बनाइए थोड़ा सा बनाइए, बना के प्लीज़ फ्रिज में मत रखिए, बच्चे को गर्मा गर्म बना के, और थोड़ा सा है बस दो मिनट में ये बन जाता है। पेशेंट के साथ एकदम सिम फ्लेम पे बनाइए और फ्रेश फ्रेश बच्चे को खिलाइए, बच्चा बहुत healthy होगा और आपको खिला के तशफ़ी होगी, दिल को सुकून मिलेगा कि मैंने बच्चे को अच्छा कुछ खाने के लिए दिया है। घर में लौकी बन रहा है, तुरई बन रहा है, उसको उबाल दिया, उसका पानी ले लिया एक गिलास, बस उसमें दो स्पून डाल दिया, डाल के जो सब्ज़ी गाजर चुकंदर का जूस निकाल लिया उसमें बना दिया। डेली डेली फ्लेवर बदलते रहिए बच्चे को। और बच्चे देखिए कि बच्चा मेरा कौन सा खाना ज़्यादा शौक़ से खाता है, कौन सा पसंद नहीं करता, जो जो फ्लेवर बच्चा पसंद नहीं करे उसे अवॉइड कीजिए, जो पसंद करे उसे खिलाइए। और तरह तरह का खिलाइएगा तो बच्चा बहुत शौक़ से खाएगा। और सबसे बढ़ के जो आपको सुकून मिलेगा कि मैंने बच्चे को अपने कुछ खिलाया। इसमें देखिए दाल है, चावल है, गेहूं है, दाल भी हर तरह की है, ड्राई फ्रूट्स है, और अब सब्ज़ी अपने हिसाब से आप दे दीजिए, सब्ज़ी का बस आप जूस निकाल लीजिए, हर सब्ज़ी का जूस निकाल सकती हैं, चिकन का निकाल सकती हैं, मटन खाती हैं तो मटन को दो पीस मटन को बॉईल कर लिया, उसका निकाल लिया पानी। अब उसमें घी, आपको दिल करे तो थोड़ा सा घी, मैं हमेशा घी मिलाती थी, हाफ टी स्पून घी मिला दिया। अब बस गुनगुना रह गया, गरम गरम बच्चे गुनगुना गुनगुना ही बच्चे को फ्रेश खिलाइए, दिल आपका खुश हो जाएगा। हाँ जी, अब इसको आप मीठा ही बना सकती हैं। तो उसके लिए एक गिलास दूध ले लीजिए, एक गिलास दूध ले लीजिए, ये गाय का दूध है, और उसमें भी दो स्पून डाल लीजिए। एक गिलास दूध में दो स्पून होता है, जैसे जैसे अगर आपको चार स्पून बनाना है तो आपको दो गिलास दूध डालना होगा। बच्चा आपका देखिए healthy होगा पक्का। और ये बनाना इतना आसान है, स्टोर करके रख लीजिए। नानी अगर हैं, बड़ी भाभी हैं, बड़ी बहन हैं, तो बना के बच्चे को दे दीजिए, बहुत ही अच्छा रहेगा। और कोई भी, मैं तो कितनी बार जो है अपने पड़ोस में कितने लोगों का बना बना के बच्चों को दिया है बना करके। कोई आसानी से किसी का छोटा बच्चा रहता है तो उसके पास टाइम कम रहता है, मगर मैंने तो भाई हमेशा खुद ही बनाया, मेरा किसी ने नहीं बनाया। मैं अपने दोनों बच्चों के लिए मैं खुद ही बना के रखती थी। अभी मेरी छोटी बहन जो है अपनी बच्ची को बना के खिला रही है और कहती कि इतना सुकून मिलता है कि बस कि मैंने कुछ बच्चे को अच्छा खिलाया। और सब उसमें दाल है, दूध है, ये मीठा है, मीठा इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है, बनेगा तो पूरे घर में खुशबू इतनी प्यारी आती है। हर तरह की दाल की, चावल है, गेहूँ है, और ये इसको भी जब एकदम सिम फ्लेम पे चलाते रहना है कंटिन्यूसली। और एक बात का ध्यान रखिएगा, बच्चे का एक अलग से एक बर्तन रख लीजिए। मैं हमेशा छोटा सा भगोना जो है, ये भगोना जो है मेरी बेटी का ही है और मैं इसी में बनाती थी और ये भी था हमारे पास, मैं इसीलिए दिखाया इसको। अब ये मीठा है तो मीठा मैं हमेशा बना के मैं ऐसे बना लिया, उसके बाद मैं उसमें शहद मिलाती थी, थोड़ा सा हाफ टी स्पून, एक टीस्पून शहद मिला लिया। अगर शहद नहीं है तो आप उसमें चीनी मिला लीजिए, थोड़ा सा चीनी, चीनी तो बनाने के टाइम ही बना मिला लीजिएगा, जब वो देखिए गल जाएगा तो जब देखिए कि अब सूखने वाला है तब उसमें एक टीस्पून शुगर मिला दीजिए। मगर शहद डालना है तो शहद गर्म में नहीं मिलाते हैं, शहद जब बन गया मतलब पकते वक्त नहीं मिलाते शहद है, वो उसका कहते हैं कि ये उसका असर ख़त्म हो जाता है। तो ये बन गया, अब इसमें आप थोड़ा सा मिला लीजिए और मिला के बच्चे को खिलाइए। और देखिए मैं इसका मेजरिंग जो है लास्ट में दे रही हूँ, आप देख लीजिएगा, ज़्यादा बनाना होगा तो। अगर ये पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए वीडियो।